Hello dear students, welcome back. देखिए ये दो क्वेश्चन आज करने वाले हैं AOD का। देखिए इस क्वेश्चन में आपको greatest and least value of the function, इसका वैल्यू बताना है, राइट। अब इस Type ka problem आपने पहले सॉल्व किया होगा, ये कोई नया क्वेश्चन नहीं है। अब चूंकि ये फंक्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट है तो इसके वजह से ग्रेटेस्ट एंड लीस्ट वैल्यू निकालना भी आपका इंपॉर्टेंट होने वाला है। कुछ हद तक आपको फंसाने का कोशिश कर सकता है। एंड इस क्वेश्चन का तो जवाब ही नहीं है, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कैसे इस Type के प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन सामने है, let f dash x equal to this, इसका मतलब होता है for every x belongs to R. आप कुछ मेरे पास गिवन है, ए भी गिवन है, और हमें m and this m, small m and capital M का वैल्यू आपको बताना है। ओके, तो और ऑप्शन आपके सामने गिवन है, ऑप्शन पर भी ध्यान देना है, क्वेश्चन के एक एक स्टेटमेंट पे भी ध्यान देना है। तो देखिए सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम हुआ स्टूडेंट को, मतलब ये क्वेश्चन किसी के सामने दिया जाए तो उस सबसे पहला स्टेप क्या अप्लाई करते हैं कि, और ये गलत भी नहीं है क्योंकि maximum क्वेश्चन में अगर ये गिवन रहता है ना तो जनरली क्या होता है कि इसको इंटीग्रेट करके हम लोग प्रोसीड करते हैं, ठीक है। लेकिन क्या इसको यहाँ पे अगर दोनों साइड integration लगाए और इंटीग्रेट करें तो क्या इसको इंटीग्रेट करना पॉसिबल है? क्या आप इसको इंटीग्रेट ईजिली कर पाओगी? नहीं। और वैसे भी JEE advanced का क्वेश्चन है, कुछ तो इसमें यूनिक जरूर होगा। क्वेश्चन लेंदी नहीं होता है JEE advanced का, बट अपने आप में मज़ेदार होता है और कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन होता है। क्वेश्चन उसका भले ही क्यों ना लेंदी दिखता हो, जैसे उसका स्टेटमेंट पर आप पढ़ोगे ना तो आपको बहुत लंबा लंबा दिखेगा या फिर हो सकता है कि लॉन्ग जाएगा, लेकिन उसका जो सॉल्यूशन होता है ना वो बिल्कुल छोटा सा ही होता है। और जो उसका सॉल्यूशन होता है ना उसमें जो स्टेप अप्लाई होता है वो तो अमेजिंग ही होता है। तो इसमें भी कुछ ऐसा ही होने वाला है, देखिएगा। तो सबसे पहले एक चीज़ तो कंफर्म हो गया कि इसको इंटीग्रेट नहीं करना है, और 90% स्टूडेंट 90% नहीं कर सकते, लेकिन हम maximum स्टूडेंट ये गलती करते हैं। और ये गलती होने के पीछे एक रीज़न भी है। मैंने बोला कि बहुत ऐसे क्वेश्चन है जिसमें एक कंडीशन गिवन होता है ना, उसको इंटीग्रेट करके ही प्रोसीड किया जाता है और आंसर भी आता है, लेकिन सबके साथ ऐसा हो ये भी पॉसिबल नहीं है। यही सब प्रैक्टिस करना पड़ता है और हमें बस ये जानना होता है कि कहाँ पे कौन सा स्टेप करना ज़रूरी है ताकि डायरेक्ट आंसर तक पहुंच जाए और हमारा रिजल्ट, मतलब हमारा आंसर, हमारा सॉल्यूशन बहुत ही जल्दी आ जाए। तो देखिए f dash x equal to this तो गिवन है, कंफर्म है कि इंटीग्रेट नहीं करना है, तब क्या करना है? तो देखिए आपको क्वेश्चन को प्रोसीड आपको यहाँ से करना है, ठीक है ना। जब कुछ नहीं दिखे ना तो जो आपके पास एक तो इनइक्वलिटीज आपको यहाँ पे दिखी गया और sine to the power four by x, मतलब साइन एक्स को लेकर अगर प्रोसीड करते हैं तो एक तो चीज़ मेरे माइंड में आता है ना क्या, कि जो साइन एक्स है वो आपका दिस और यहाँ पे इसके बीच में लाई करता है, राइट। तो अब एक और चीज़ लिखूंगा साइन स्क्वायर एक्स यहाँ लाई करेगा, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे साइन टू पावर फोर कर दूँ एंड एंगल यहाँ पे पाई एक्स है ना, तो यहाँ पे पाई एक्स लिख दूँ एंगल तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये भी आपका जीरो टू वन ही लाई करेगा, राइट। देखिए इनइक्वलिटीज आपको एक पकड़ में तो आया ना, क्योंकि आपको कुछ इस टाइप में ही तो कन्वर्ट करना है, राइट। अब देखिए इसके साथ टू ऐड भी है तो दोनों साइड सब, सब टू ऐड कर लेते हैं। तो दिस टू प्लस यहाँ पे हो जाएगा दिस और यहाँ पे हो जाएगा दिस और यहाँ पे हो जाएगा मेरे पास थ्री, राइट। अब उसके बाद रेसिप्रोकल में है तो रेसिप्रोकल में कर लेते हैं। ये हो जाएगा मेरे पास वन अपॉन थ्री और ये हो जाएगा मेरे पास वन अपॉन टू प्लस और यहाँ पे हो जाएगा साइन टू पावर फोर और यहाँ पे this and less than equal to कितना हो जाएगा वन बाई टू। बहुत बेसिक सा है ना, जैसे ही आप रेसिप्रोकल करते हो तो इनइक्वलिटीज का साइन चेंज कर जाता है, वही लिखा हमने, ठीक है। नाउ अब ये one ninety two x cube है वो भी कर लेते हैं, one ninety two and then x cube divided by यहाँ पे three less than equal to one ninety two x cube divided by two plus sine to the power four pi x and less than equal to one ninety two x cube and divided by कितना हो जाएगा टू, राइट। आप ये थ्री से गायब हो जाएगा क्या, थ्री सिक्स जा एंड थ्री फोर जा, राइट हो गया। टू से ये गायब होगा, टू नाइन जा वन सिक्स दिस, ये भी हो गया, ओके। और ये क्या लिखा हुआ है, एफ डैश एक्स लिखा हुआ है, ठीक है। तो देखिए कुछ ना कुछ तो आपको हद तक ये दिखने लगा होगा कि क्वेश्चन सही डायरेक्शन में जा रहा है, हम लोग सही डायरेक्शन में जा रहे हैं, ये भी बोल सकते हो आप। ये हो गया मेरे पास एफ डैश एक्स और ये हो जाएगा मेरे पास नाइन्टी सिक्स एक्स क्यूब, ठीक है। आपको लाना क्या है, लाना है आपको integration one by two one f x, इस पर ध्यान देना है आपको, राइट। तो सबसे पहले मैं इसको थोड़ा सा इधर फ्रेश लिखता हूँ। देखिए sixty four x cube less than this and यहाँ पे क्या था मेरे पास f dash x and less than equal to ninety six और यहाँ पे लिखा हुआ है दिस। अब इस स्टेप के बाद एक चीज़ तो कंफर्म है कि आपको लाना है एफ एक्स, तो इसको इंटीग्रेट करना पड़ेगा। चलो तो एक चीज़ सो, सोचा तो इसको integration का साइन हम लोग लगा लेते हैं, यहाँ पे डी एक्स, यहाँ पे डी एक्स और यहाँ भी हम लोग लगा लेते हैं डी एक्स, राइट। अब यहाँ पे अपर एंड लोअर लिमिट क्या है, ये इंपॉर्टेंट है। देखिए अब यहाँ पे एक कन्फ्यूजन ये भी हो सकता है, आपको निकालना क्या है, ये निकालना है अपर लिमिट कितना है वन बाई टू और यहाँ पे सॉरी लोअर लिमिट कितना है one by two and upper limit कितना है वन। तो डायरेक्ट आप यहाँ पे वही वैल्यू पुट करके प्रोसीड करने की कोशिश करोगे तो आप फंस जाओगे, क्योंकि जैसे ही वन बाई टू डालोगे, मतलब वन बाई टू लिखोगे, वन लिखोगे, इसको इंटीग्रेट करोगे एफ एक्स आएगा और फाइनली आप upper and lower limit put करते हो तो आपका पास एफ एक्स गायब हो गया, तो आप एफ एक्स लाओगे कहाँ से, इस चीज़ का ध्यान रखना है। तो हमें क्या लेना है अपर एंड लोअर लिमिट, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे लोअर लिमिट तो हम लोग सेम रखेंगे वन बाई टू, क्योंकि जो निकालना है उसमें भी मेरे पास लोअर लिमिट वन बाई टू ही है, राइट। एंड अपर लिमिट क्या है, तो अपर लिमिट ना यहाँ पे हम लोग एक्स ले, देखो यहाँ से दिस, अभी वन बाई टू और यहाँ पे दिस, राइट। अब इंटीग्रेट कर लेते हैं, ये हो जाएगा sixty four and then x to power four, यहाँ पे फोर कर दो एंड देन यहाँ पे लिखा हुआ है वन बाई टू है यहाँ पे एक्स, ठीक है, लेस देन दिस, और इसको इंटीग्रेट करेंगे तो मेरे पास हो जाएगा एफ एक्स एंड यहाँ पे वैल्यू है one by two and then यहाँ पे दिस एंड लेस देन यहाँ पे हो जाएगा ninety six upon four and then x to power four और यहाँ हो जाएगा one by two and then यहाँ पे एक्स, राइट। वैल्यू पुट करेंगे तो ये सिक्सटीन हो जाएगा, यहाँ पे आपका एक्स टू पावर फोर ही रहेगा, माइनस यहाँ पे हो जाएगा वन अपॉन सिक्सटीन, ठीक है। वैल्यू पुट कर दिए, बहुत बेसिक सा स्टेप है। और यहाँ पे हो जाएगा मेरे पास एफ एक्स माइनस एफ कितना हो जाएगा वन बाई टू। देखो एफ एक्स बच गया ना, अगर यहाँ पे आप वन रखते ना तो यहाँ पे एफ वन आ जाता, फिर आप एफ एक्स कैसे निकालते, ये भी फंस, ये भी आपको स्टेप फंसा सकता था, ठीक है। तो कैसे काम करना है, एक एक स्टेप आपको फॉलो करना है, समझना है, ठीक है, रटना नहीं है, बस समझिए कि कैसे हो रहा है। और लेस देन इक्वल टू यहाँ पे मेरे पास हो जाएगा ट्वेंटी फोर और यहाँ पे हो जाएगा x to power four minus one upon में यहाँ पे हो जाएगा सिक्सटीन, ये हमने निकल लिया, राइट। इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर लूँ तो sixteen x to power four minus one यहाँ पे दिस, और यहाँ पे मेरे पास लिखा हुआ एफ एक्स और एफ वन बाई टू का वैल्यू कुछ है क्या, ये बहन देखिए एफ वन बाई टू का वैल्यू इसने जीरो दे दिया है ना, तो ये तो जीरो ही हो गया, तो लिखने का जरूरत नहीं है। ले फिर लेस देन इक्वल टू यहाँ पे हो जाएगा twenty four x to power four minus twenty four upon sixteen, eight से गायब हो गया क्या है, बिल्कुल ये हो जाएगा three upon two, simplest form, right. अब देखो अब इसको भी आपको इंटीग्रेट करना है क्योंकि यहाँ पे दे रखा है integration one by two to one, तो मतलब वो तो हम यहाँ पे लगाएंगे ही लगाएंगे आप। सो integration आप देखो यहाँ पे one by two and then one, अब आपका काम बन गया। अब आपको क्वेश्चन ऑलमोस्ट डन हो गया। यहाँ पे लिख लेंगे डी एक्स, यहाँ पे लिख लेंगे डी एक्स और यहाँ पे वन बाई टू और देन दिस, और यहाँ पे हम लोग लिख लेंगे ऐसे करके और यहाँ पे d x, right, clear, okay. अब बस इसको इंटीग्रेट करना है और इसको मैं ऐसे लिखते चलूँगा, लास्ट में लिख लूँगा क्योंकि अब इसी का तो वैल्यू निकालना है, तो मुझे बस इसके आगे पीछे का वैल्यू निकाल देना है, मतलब जो गिवन है जैसे ए और ए, ठीक है। तो इसको इंटीग्रेट कर लेता हूँ तो sixteen x to power five divided by five and then minus x and then value one by two to one, ये हो जाएगा twenty four x to power five divided by five, ये फाइव लिखा हुआ है, ठीक है ना, ये आपके पास फाइव लिखा हुआ है। एंड माइनस यहाँ पे हो जाएगा मेरे पास three by two x and limit one by two to one, right, ठीक है। अब वैल्यू पुट कर लें क्या, तो ये हो जाएगा मेरे पास sixteen upon five and then minus one, ये हो गया फर्स्ट पार्ट माइनस, ठीक है। अब सेकेंड पार्ट में करूँगा तो सिक्सटीन अपॉन फाइव और इंटू एक्स की जगह वन बाई टू, तो one by two to power five one upon में कितना हो जाएगा thirty two and then minus यहाँ पे हो जाएगा वन बाई टू, ये तो हो गया लेस देन इक्वल टू, ये पार्ट हो गया, ठीक है, लेस देन इक्वल टू। इसको भी सिंप्लीफाई कर लेता हूँ तो यहाँ पे वन डालता हूँ तो ये हो जाएगा twenty four upon five minus कितना हो जाएगा मेरे पास थ्री बाई टू, ये मेरे पास हो गया upper limit minus same lower के साथ करेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा ट्वेंटी फोर अपॉन फाइव और इंटू वन बाई टू पुट करूँगा तो वन अपॉन में कितना हो जाएगा thirty two and then minus यहाँ पे हो जाएगा थ्री बाई टू और इंटू यहाँ पे हो जाएगा वन बाई टू, ठीक है। बस इसको लिख लेता हूँ थोड़ा सा प्रेस, तो sixteen upon five minus one मतलब इलेवन अपॉन फाइव।
ठीक है, eleven upon five and then minus, यहाँ पे क्या बचेगा और देखना पड़ेगा कुछ गायब हो रहा है क्या, बिल्कुल यहाँ पे ये गायब हो रहा है। तो वन बाई टेन माइनस कितना वन अपॉन टू लिख लेता हूँ एक बार, ठीक है ना, one upon ten minus one upon two this और लेस देन यहाँ पे दिस और यहाँ पे दिस एंड अब इसको भी सिंप्लीफाई करना पड़ेगा, ठीक है। तो लिख लेता हूँ एक बार, twenty four upon five, twenty four upon five minus यहाँ पे हो जाएगा three upon two, right, this and then minus bracket. अब यहाँ पे थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लूँ तो ये आपका एट से हो जाएगा एट थ्री जा एंड देन एट फोर जा, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, एट फोर जा थर्टी टू, बिल्कुल करेक्ट हो गया। तो थ्री अपॉन ट्वेंटी थ्री यहाँ पे लिखूंगा मैं three upon twenty minus three upon में कितना था, फोर था, ये था मेरे पास, राइट, ठीक है। अब ये हो गया मेरे पास eleven upon five and then minus, अब अगर इसको मैं टेन एलसीएम ले लूँ तो कितना हो जाएगा मेरे पास, वन माइनस यहाँ पे हो जाएगा अब five, right, and this and यहाँ पे दिस और यहाँ पे दिस। अब यहाँ पे लिख लो twenty four upon five minus यहाँ पे हो जाएगा three upon two and then plus यहाँ पे कितना हो जाएगा three upon twenty and then plus minus three upon twenty, यहाँ पे आपका होगा माइनस, माइनस प्लस का ही तो ध्यान रखना था क्वेश्चन में, ठीक है ना, माइनस एंड देन प्लस कितना हो जाएगा थ्री अपॉन फोर, राइट। अब इसको सिंप्लीफाई कर लें तो ये लिखा हुआ है, तो इसको मैं एक काम करता हूँ, चलो कर लेता हूँ इलेवन अपॉन फाइव एंड ये हो जाएगा मेरे पास प्लस फोर अपॉन टेन, तो और सिंप्लीफाई हो सकता है, आई थिंक सही लिखा है मैंने, बिल्कुल करेक्ट लिखा है, less than equal to this और दिस, तो यहाँ पे ट्वेंटी ही आपका एलसीएम आएगा, तो फोर जा यानी कि हो जाएगा नाइन्टी सिक्स माइनस ये हो जाएगा मेरे पास minus thirty and then minus कितना हो जाएगा थ्री हो जाएगा एंड देन प्लस कितना हो जाएगा आपके पास फोर फाइव जा, यानी कि यहाँ पे हो जाएगा फिफ्टीन, तो ये हो जाएगा मेरे पास दिस और ये हो जाएगा मेरे पास फाइव, तो इलेवन प्लस टू कितना हो गया थर्टीन अपॉन फाइव, ओके, यानी कि ये हो गया मेरे पास थर्टीन अपॉन फाइव, ठीक है, लेस देन दिस और लेस देन दिस, यहाँ पे कितना हो जाएगा सिक्सटी सिक्स, सिक्सटी सिक्स में से थ्री का कितना हो जाएगा sixty three, sixty three plus ten seventy three, three plus ten कितना हो जाएगा सेवेंटी, ये सिक्सटी सिक्स, सिक्सटी सिक्स में से थ्री गया sixty three, sixty three and then plus ten, ten कितना हो जाएगा सेवेंटी थ्री प्लस सेवेंटी एट, यानी कि ठीक है, यानी कि सेवेंटी एट अपॉन ट्वेंटी, ठीक है। तो इसका वैल्यू कितना हो जाएगा, तो ये काम करता हूँ, यहाँ पे टू कर दिया, यहाँ पे टू कर दिया, तो देखिए ट्वेंटी सिक्स अपॉन टेन यानी कि आ गया टू पॉइंट सिक्स दिस। अब यहाँ पे लिख लूँगा वो वैल्यू, यानी कि वन बाई टू वन, और यहाँ पे मैं लिखूँगा f x d x less than, और यहाँ से इसको टेन करता हूँ और इसको मैं थर्टी नाइन कर दिया, ठीक है ना, टू से कैंसिल आउट कर दिया, तो यहाँ पे बच गया मेरे पास थ्री पॉइंट नाइन। देखो तो अब यही तो आपको निकालना था, ये हमारे पास गिवन है एम दिस और यहाँ पे लिखा हुआ तो वन बाई टू और यहाँ पे ए वन लिखा हुआ है, ठीक है।
यहाँ पे आपका वन है, ठीक है, वन बाई टी और वन बाई टू टी नहीं, f x d x and यहाँ पे कुछ ऐसा गिवन था, ठीक है। अब आपको एम और एम का वैल्यू बताना है, मतलब छोटे वाला एम और बड़े वाला एम का इंटरवल। देखिए 2.6 3.9 कौन सा मैच करेगा, ध्यान से देखना पड़ेगा आपको ऑप्शन। अब देखिए m equal to thirteen, m equal to twenty four, नहीं बिल्कुल नहीं, इंटरवल के अकॉर्डिंग ये वैल्यू पॉसिबल नहीं है, ये वाला वैल्यू भी पॉसिबल नहीं है, m equal to one by two zero point five, क्योंकि वहाँ पे थ्री पॉइंट सिक्स था लास्ट में, थ्री पॉइंट नाइन था आई थिंक, एंड दिस ये भी पॉसिबल नहीं है। अब वन टू एलेवन वन और वो जो दोनों वैल्यू है इसके बीच में नहीं कर रहा, यस, यानी कि डी हमारा आंसर आ गया, ठीक है। तो देखो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था, ऑब्वियस सी बात है अच्छा क्वेश्चन तो होना ही था क्योंकि JEE advanced का क्वेश्चन था। देखिए लेंदी नहीं कर सकते इस क्वेश्चन को, बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन था। स्टेप फर्स्ट स्टेप इसका बहुत ही बेहतरीन था, आप बोल सकते हो बियॉन्ड द लेवल, मतलब आपको सोचना ही काफ़ी मतलब खतरनाक था, और जिसने सोच लिया वो मानना पड़ेगा, ठीक है, ये तो है। तो चलिए देखते हैं और एक क्वेश्चन है, कैसे सॉल्व करेंगे। देखिए find the greatest and least value of the function. जिसने भी उस क्वेश्चन को सॉल्व किया होगा वो बहुत ही माइंडेड होगा, ये तो कंफर्म है जो पहला क्वेश्चन जो कराया, क्योंकि सोचना ही बहुत ये अलग था, ठीक है ना, किस बहुत कम के माइंड में आएगा कि ऐसे भी किया जा सकता है। लेकिन प्रैक्टिस अगर हो और आपने क्वेश्चन पे प्रैक्टिस किया है बहुत ज़्यादा और इस टाइप का क्वेश्चन पे प्रैक्टिस होना तो वो आइडिया लग जाता है। इसीलिए बोला जाता है ना कि जितना ज़्यादा हो maximum नंबर ऑफ क्वेश्चन पे प्रैक्टिस कीजिए। जो भी क्वेश्चन आपके सामने आता है उसको एक बार देखिए, आता है ओके, नहीं आता है तो उसको सोल्यूशन उसका ढूंढिए, सोल्यूशन आप सॉल्व कीजिए उसको, नहीं हो रहा है उसका कॉन्सेप्ट सीखिए और तब सॉल्व कीजिए, सॉल्व हो ही जाएगा और आपको सीखिए, सीखने को भी मिलेगा और आपके लिए यूजफुल भी रहेगा, ठीक है। तो देखिए find the greatest and least value of the function, ठीक है। तो सबसे पहले इसको ना इक्वल टू वाई मान लेते हैं, राइट। अब देखिए एक काम और कर लेते हैं, अब चूंकि साइन इनवर्स एक्स भी गिवन है, कॉस इनवर्स एक्स भी गिवन है, तो क्यों ना इसको एक ही फंक्शन में रखा जाए। अब उसके लिए एक आइडेंटिटी कौन सा, तो sine inverse x and then plus यहाँ पे लिखेंगे cos inverse x equal to pi by two, right. अब हम लोग लिखेंगे वाई इक्वल टू, तो मैं ना सिर्फ साइन इनवर्स एक्स का टर्म्स में लिखता हूँ, ठीक है। यहाँ पे हो जाएगा दिस एंड देन प्लस यहाँ पे हो जाएगा pi by two and then minus यहाँ पे हमें लिख लूँगा दिस एंड uh, यहाँ पे हो जाएगा मेरे पास दिस, राइट। और इसको इक्वेशन वन मान, राइट। अब आपको ग्रेटेस्ट और लीस्ट वैल्यू बताना है, तो आपने क्वेश्चन सॉल्व किया होगा, जैसे कोई क्वेश्चन होता है AOD में, एक फंक्शन दे दिया, एक इंटरवल दे दिया, क्लोज इंटरवल, आपसे पूछ दिया इसका maximum और minimum वैल्यू बताओ। तो एक काम करते हो, जो आपके पास इंटरवल गिवन है उसका जो एंड वैल्यू है, क्लोज इंटरवल है मतलब एंड वैल्यू भी वो आप ले सकते हो, दो वैल्यू पुट करते हो और फंक्शन को डिफ्रेंशिएट करते हो, क्रिटिकल पॉइंट्स निकालते हो, वो भी डालते हो, और जो भी आपका maximum होता है, जो भी आपका minimum होता है, आप वहाँ से निकाल लेते हो, ओके। तो यहाँ पे कैसे करें, क्या इसको डिफ्रेंशिएट करके करें या फिर कैसे करें? डिफ्रेंशिएशन वाला पार्ट काफ़ी लेंदी हो जाएगा, ये स्टेप माइंड में आ सकता है कि इसको y ले लिया जाए, dy upon d x करके अप्लाई किया जाए, वहाँ से एक आ, मतलब dy upon d x equal to zero करेंगे, क्रिटिकल पॉइंट से निकलेगा एक्स का वैल्यू, फिर पुट करके निकालेंगे, बहुत ही डिफिकल्ट होने वाला है, ठीक है। इसीलिए दोनों क्वेश्चन लाया हूँ क्योंकि दोनों क्वेश्चन बेहतरीन है और आपको कुछ नया सिखाएगा, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले हमने ये काम कर लिया कि एक ही फंक्शन में रखा। नाउ अब देखिए इस स्टेप को करने के बाद, यहाँ तक आने के बाद आपके माइंड में एक चीज़ और आना चाहिए, आपको ग्रेटेस्ट और लीस्ट ही तो निकालना है और फंक्शन में साइन इनवर्स एक्स दिख गया तो हम ये नहीं बता सकते कि sine inverse x belongs to minus pi by two and यहाँ पे पाई बाई टू, यही तो होता है प्रिंसिपल वैल्यू Inverse trigonometry की आपने पढ़ा है, ठीक है। तो एक चीज़ अब यहाँ पे आप समझ सकते हो कि अगर मैं एक value pi by two put कर दूँ साइन इनवर्स एक्स की जगह, अब यहाँ पे एक मैं अगर sine inverse x equal to pi by two ले सकता हूँ ना, बिल्कुल यहाँ पे क्लोज इंटरवल है मतलब वैल्यू है, ओके। सो मेरे पास y के वैल्यू कितना आ जाएगा, मेरे पास आ जाएगा पाई अपॉन टू और यहाँ पे हो जाएगा this and then plus a तो जीरो ही हो गया क्योंकि ये value pi by two, pi by two minus pi by two ये तो जीरो हो गया, तो मेरे पास आ गया pi cube divided by eight, okay. And if sine inverse x equal to minus pi by two अगर लिया तो y इक्वल टू मेरे पास कितना हो जाएगा, तो यहाँ पे लिखूंगा मैं माइनस पाई बाई टू और यहाँ पे हो जाएगा आपके पास दिस एंड प्लस यहाँ पे pi by two and minus minus यहाँ पे प्लस हो जाएगा दिस और यहाँ पे हो जाएगा मेरे पास दिस, ये हो जाएगा मेरे पास minus this upon eight and then plus ये कितना बच गया पाई क्यूब, राइट। इसको सिंप्लीफाई करूँगा तो seven pi cube divided by eight आ गया, ये भी मेरे पास वाई का वैल्यू है। अब हमने ये वैल्यू पुट किया एक बार pi by two sine inverse x की जगह और एक बार माइनस पाई बाई टू और ये मेरे पास वैल्यू आ गया। अब देखो अगर आपका ध्यान ऑप्शन पे गया तो एक वैल्यू ये दिख रहा है और एक वैल्यू ये दिख रहा है, पाई क्यूब बाई एट और seven pi cube by eight, मतलब ये Maxima और ये minimum ध्यान में आ सकता है ना। और ऑप्शन में भी पहला ही ऑप्शन दे रखा है और यहाँ पे आप इसको टिक लगा दोगे, मतलब आपको लगेगा कि ये सही ऑप्शन है और आपने कर दिया और आगे बढ़ गए। घर पे आते हो, ऑप्शन देखते हो, मतलब उसका सोल्यूशन देखते हो, आंसर के चेक करते हो और आप फंस जाते हो, मतलब वो ऑप्शन होता ही नहीं है। तो इतना जल्दीबाजी में भी काम नहीं करना चाहिए, ठीक है। अगर ये वैल्यू ऐसा नहीं है कि ये गलत है, हमने बिल्कुल सही फॉर्मूला लगाया, सही हमने प्रिंसिपल वैल्यू लिया है साइन इनवर्स एक्स का, ये भी सही है, ये भी सही है, सब सही है, ये वैल्यू भी सही है, लेकिन क्या यही ग्रेटेस्ट और लीस्ट वैल्यू है, ये तो आपको चेक करना पड़ेगा। तो जल्दीबाजी में कोई ऑप्शन भी टिक नहीं करना चाहिए पूरा, जब तक क्वेश्चन कंप्लीट ना हो जाए, ओके। तो हो सकता है कि seven pi cube by eight भी हर ऑप्शन में दिख रहा है मुझे, तो हो सकता है, लेकिन थोड़ा सा इसको और सिंप्लीफाई करना पड़ेगा, आपको देखना पड़ेगा कि इसका और कोई वैल्यू तो नहीं है।
ठीक है। तो कैसे करेंगे ध्यान से देखिए। तो ये जो y है फ्रॉम वन उसको मैं लिखता हूँ, निकालने की कोशिश करता हूँ क्या इसका वैल्यू कुछ और आ सकता है क्या। सो y इक्वल टू मेरे पास गिवन है यहाँ पे साइन इनवर्स एक्स और यहाँ पे लिखा हुआ है this and then plus pi by two and then minus sine inverse x और यहाँ पे लिखा हुआ है दिस, ठीक है। तो यहाँ पे एक काम करता हूँ, let sine inverse x equal to t ले लेता हूँ, राइट, थोड़ा लिखने में आसान होगा। तो y इक्वल टू हो जाएगा मेरे पास टी क्यूब प्लस यहाँ पे लिखूंगा मैं pi by two minus t whole cube, ठीक है, ओके। अब इसको मैं यहाँ पे a minus b whole cube लगा देता हूँ, यहाँ पे हो जाएगा टी क्यूब प्लस यहाँ पे लिखूंगा मैं आ, तो ए, ए, a minus b whole cube, a cube minus b cube, यानी कि pi cube divided by this minus यहाँ पे हो जाएगा टी क्यूब एंड uh, कितना होता है माइनस थ्री ए बी, यानी कि three into pi by two और इंटू टी इंटू यहाँ पे हो जाएगा pi by two minus t, complete, okay. तो y इक्वल टू मेरे पास आ जाएगा टी क्यूब, टी क्यूब तो उड़ा है तो टी क्यूब टी क्यूब उड़ जाएगा यहाँ से, मतलब कैंसिल आउट हो जाएगा, ओके। देखो ए पार्ट से ए पार्ट तो चला ही गया, ओके। तो यहाँ पर बचेगा मेरे पास pi cube divided by eight, right, and then minus ये कितना बचेगा मेरे पास three pi pi square divided by four और यहाँ पे दिस एंड देन प्लस यहाँ पे बचेगा three pi by two, three pi by two and then t square, ये माइनस में और प्लस में करेक्ट है, three pi square by four t and then plus three pi by two t square, correct है। अब देखिए मैं क्या लिखने वाला हूँ, three pi by two t square minus three pi square by four t and then plus pi cube by eight minus y equal to zero. क्यों लिखा गया ये टी स्क्वायर के टर्म्स में क्वाड्रेटिक नहीं बन गया, ठीक है। अब ये क्वाड्रेटिक बन गया तो आपको पता है फॉर रियल वैल्यू या फिर फॉर रियल रूट्स, रियल रूट्स क्या होना चाहिए, d greater than equal to zero, discriminant का वैल्यू, ओके। सो यहाँ पे हम लोग लिख लेंगे minus three pi square by four और इसका whole square minus four into यहाँ पे लिखेंगे थ्री पाई बाई टू और इंटू यहाँ पे लिख लेंगे हम लोग pi cube divided by eight minus y greater than equal to zero, यही होगा ना, बिल्कुल सही है। यानी कि हो जाएगा nine pi to the power four divided by sixteen minus, bracket open कर लें, ये काम करता हूँ मैं यहाँ पे इसको गायब करता हूँ, यहाँ पे लिख दूँ मैं सिक्स पाई ब्रैकेट यहाँ पे लिख दिया pi cube divided by eight minus y उनतीस, एक पाई एक पाई हटा ही दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है नाइन, क्योंकि क्वेश्चन में ना जितना आप सिंप्लीफाई करते चलोगे ना, जितना आप छोटा करते जाओगे, जो टर्म कैंसिल और कैंसिल आउट करते जाओ, ठीक है ना, तो उतना आपका सिंप्लीफिकेशन आसान होता जाएगा। और यहाँ पे क्या लिखा हुआ था, सिक्सटीन था ना, हाँ सिक्सटीन, सिक्सटीन हो गया minus six time into pi cube divided by eight and then minus y, ये आपका ये हो गया, राइट। अब थोड़ा मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो nine pi cube divided by sixteen minus six pi cube divided by eight and then plus six pi आपका ये हो गया। हालांकि यहाँ से थ्री भी हम लोग हटा सकते थे, ठीक है, वो आप तो कर ही लोगे।
तो यहाँ पे अगर मैं थोड़ा सा इसको एलसीएम लेकर सॉल्व करूँ तो अगर मैं यहाँ पे टू कर दूँ तो यहाँ पे टू कर दूँ तो यहाँ पे देखिए डायरेक्ट ही हो जाएगा ना, नाइन माइनस कितना, ये कितना आ जाएगा मेरे पास, कुछ गड़बड़ तो नहीं कर दिया हमने, बिल्कुल करेक्ट तो चल रहा है हमारे पास नाइन क्यूब, चलो कर लेता हूँ, ठीक है ना, उसमें क्या है, यहाँ पे हो जाएगा नाइन पाई क्यूब माइनस, हाँ बिल्कुल करेक्ट है, थर्टी सिक्स पाई क्यूब, ठीक है ना, and divided by sixteen and then plus six y आपका आपका ये हो जाएगा। और यहाँ पे कितना बच गया, तो six y greater equal to ये निगेटिव साइन बचेगा आई थिंक, तो थर्टी सिक्स में से नाइन ट्वेंटी सेवन, तो यहाँ पे हो जाएगा twenty seven pi cube, twenty seven बचेगा ना, हाँ बिल्कुल करेक्ट। और यहाँ पे हो जाएगा मेरे पास सिक्सटीन, करेक्ट, ठीक है। तो थ्री से गायब हो जाएगा क्या ये, या पूरा नहीं, हाँ थ्री से गायब हुआ, थ्री टू जा एंड थ्री कितना हो जाएगा this, so y greater than equal to कितना हो जाएगा मेरे पास nine pi cube, nine pi cube and divided by कितना हो जाएगा मेरे पास thirty two, nine pi cube divided by thirty two, nine यहाँ पे एक्स्ट्रा कैसे बच रहा है, यहाँ पे देखना पड़ेगा थोड़ा सा, nine this minus this b square minus four a c three pi by two six pi pi cube by eight minus y, यहाँ पे हमने सही किया है ना हर चीज़, कुछ गड़बड़ तो नहीं हो गया, हम्म देखना पड़ेगा, देखना पड़ेगा, minus three a b into a minus b सही लिखा है मैंने, यहाँ पे नाइन लिखा हुआ था, nine pi cube by this minus six into this six pi cube by eight, तो नाइन माइनस दिस यहाँ पे हो जाएगा मेरे पास, यहाँ पे सिक्स तो बचा हुआ था बिल्कुल करेक्ट था, यहाँ पे nine minus twenty seven six pi cube by eight, यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम हो रहा है क्या, six pi cube by eight बिल्कुल करेक्ट जा रहा है, कोई ऑप्शन है क्या, pi cube upon thirty two तो है, nine pi cube upon thirty two नहीं है, यानी कि nine pi cube upon this minus this, nine pi cube upon sixteen minus six into pi cube, हो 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 <laughs> क्या प्रॉब्लम है मेरे साथ, ये ही तो प्रॉब्लम हो जाता है ना जब आप थोड़ा सा मैं लिखता हूँ रफ अपना, इसी में मैं फंस गया। देखिए यहाँ पे पाई क्यूब था उसको मैंने थ्री समझ लिया, यही प्रॉब्लम हो गया। हालांकि सिक्स टू जाए कितना हो गया, ट्वेल्व हो गया, ठीक है ना, यहाँ पे आपका एट ट्वेल्व है, ओके देखिए पकड़ में आ गया, ट्वेल्व हो गया, वरना कैलकुलेशन हो सकता था, ट्वेल्व है। तो अब यहाँ पे कितना बचेगा मेरे पास, यहाँ पे थ्री बचेगा, माइनस नहीं बचेगा, इधर जाएगा थ्री बचेगा। देखिए इसको मैं यहाँ से हटाता हूँ, यहाँ से देखिए इसको भी और इसको भी अभी हटा देता हूँ, ठीक है ना, ये पूरे को हटा देता हूँ और यहाँ भी इसको हटा दिया, ठीक है। एंड यहाँ पे आपका बचेगा कितना, यहाँ पे बचेगा आपके पास थ्री, राइट। तो देखिए थ्री यहाँ पे वाई दिस, तो कितना हो जाएगा pi cube and divided by कितना हो जाएगा मेरे पास थर्टी टू, बिल्कुल करेक्ट, ठीक है। तो y greater than equal to this, मतलब y का जो आपके पास जो minimum वैल्यू है वो pi cube upon thirty two या पाई क्यूब अपॉन एट या फिर तीस, क्या होगा, ठीक है। तो तीनों वैल्यू को मैं लिख देता हूँ यहाँ पे। देखिए एक वैल्यू आया पाई क्यूब अपॉन एट, एक वैल्यू आया मेरे पास आ, कितना pi cube upon thirty two and then एक वैल्यू आया seven pi cube and divided by कितना एट, ये वैल्यू आ गया मेरे पास, तीन ही वैल्यू आया, राइट। अब इन तीनों में सबसे बड़ा कौन है, ऑब्वियस बात है ये सबसे बड़ा दिख रहा है, ओके। तो एक तो आ गया greatest value seven pi cube by eight, मतलब ये तो हट गया हमारा, ये सही लग रहा है क्योंकि एक ही में दे रखा है, और pi cube upon thirty two obvious है, इन दोनों में यही तो छोटा है, तो हमारे पास डी आंसर आ गया। आपको पता है ना डिनोमिनेटर में जितना नंबर बड़ा बड़ा रहेगा मतलब ग्रेटर रहेगा, ये नंबर उतना ही क्या रहेगा, छोटा रहेगा। तो पाई क्यूब अपॉन एट इससे बड़ा है, मतलब ये हमारे पास सबसे छोटा हो गया और ये हमारे सबसे बड़ा हो गया, यानी कि डी हमारा आंसर आ गया, ठीक है। देखो एक थोड़ा सा यहाँ पे एरर हो गया था, कैलकुलेशन एरर, मतलब कहने का मतलब एरर नहीं था, ये थ्री को मैंने थ्री इंटू टू समझ लिया था, तो इसकी वजह से थोड़ा सा टाइम लग गया। बाकी आपको समझ में आ गया क्वेश्चन कैसे प्रोसीड हुआ। देखो तो जल्दीबाजी में कोई भी आप ऑप्शन टिक मत कर दो और उसमें आपका गलत होने का चांस बन जाता है। तो आई होप कि दोनों क्वेश्चन आपको अच्छा लगा होगा। Thank you.